हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका घुमक्कड़ फ्रेंड समीर आज आपके लिए लाया हूं मैं एक बहुत ही इंफॉर्मेशनल वीडियो जिसके थ्रू आपका कनाडा वीज़ा चुटकियों में हो जाएगा। आइए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताता हूं कि कनाडा वीज़ा के लिए आपको क्या क्या चीज़ें करनी है। एक्चुअली हुआ क्या कि रिसेंटली मुझे कनाडा का टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करना था, जो अप्लाई करने के लिए मुझे बहुत ही ज़्यादा लेंदी प्रोसेस से गुजरना पड़ा और वो प्रोसेस इतना ज़्यादा लेंदी था कि मुझे 1 से 2 दिन लग गया सिर्फ चीज़ें फिगर आउट करने में, चीज़ें कलेक्ट करने में और फिर चीज़ों को अप्लाई करने के लिए। तो मैं अब आपको दिखाता हूँ कि कहाँ से क्या क्या चीज़ें आपको करनी है। तो कनाडा टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करने के लिए सबसे पहला स्टेप है लॉगिन पेज पर जाइए। लॉगिन पेज पर जाके सबसे पहले साइन अप कीजिए, जहां आपको आपका यूजर नेम और पासवर्ड ये सारी जानकारियां देनी है। कुछ बेसिक क्वेश्चंस होंगे जिनका आपको आंसर देना है, सो that कि कल को अगर आप आएँ उस साइट पर और आप अपना यूजर नेम पासवर्ड या कुछ चीज़ें भूल जाएं तो रिट्रीव करने के लिए आपको क्या क्या चीज़ें देनी है, क्या क्या क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएं, उनकी जानकारी है। बिलीव मी, वहां पर आपको यूजर क्रिएट करना इतना ही ईजी है जैसे आपने अपना जीमेल का अकाउंट बनाया होगा। लॉगिन करने के बाद अंदर जब आप आएंगे तो मेन्यू में टॉप साइड में लेफ्ट कॉर्नर पे इमिग्रेशन का बटन है, उस इमिग्रेशन का लिंक है, उस इमिग्रेशन लिंक पे क्लिक कीजिएगा। नीचे आइएगा, वहां पे my application का ऑप्शन आएगा, my application पे क्लिक कीजिए। कुछ लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स हैं जो वहां पर आपको दिखाई देंगे, जिसमें से सबसे पहला फॉर्म है IMM 5257। जो फॉर्म है आपका टूरिस्ट वीज़ा का, वो आपको फिलअप करना है। उसमें बहुत ही बेसिक जानकारियां मांगी गई हैं, आपका नाम, ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर, आपका पता, घर का पता, परमानेंट एड्रेस, और आप करंटली कहाँ रहते हैं, आपकी सिटीजनशिप क्या है, और आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है, और आप कहाँ जॉब करते हैं। ये सारी चीज़ें उसमें फिलअप कर दीजिए। एक चीज़ और, अगर आपके पास कोई एडिशनल जानकारी हो जो आप उसमें नहीं डाल पाएंगे तो उसके लिए भी क्या करना है वो भी मैं आपको वीडियो के एंड पे बताता हूं कि वो आपको आप किस तरह से भर सकते हैं। अब आपके पास उसके नीचे जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो वहां पे कुछ चीज़ें हैं जो आपको मैं बताता हूं एक एक करके कि क्या क्या चीज़ें डालनी पड़ती हैं। तो पहली चीज, फॉर्म भरने के बाद जो पहली चीज मांगी जाएगी आपसे, वो मांगी जाएगी आपकी ट्रैवल हिस्ट्री। ट्रैवल हिस्ट्री में आपको एक्चुअली में आपके पासपोर्ट में जितने भी वीजा स्टैम्प्स होंगे या इमिग्रेशन का, जब भी आप किसी कंट्री में आते जाते हैं तो इमिग्रेशन के काउंटर्स में स्टैम्प्स डाला जाता है पासपोर्ट में, उन स्टैम्प्स का फोटो आपको पूरा पूरा लेना है। ध्यान दीजिएगा कि वो कहीं कटे ना। एक्चुअली वो प्रेफर करते हैं कि आप स्कैन करके भेजें, बट आजकल हमारे पास घरों पे बहुत अच्छी क्वालिटी के फ़ोन होते हैं, लोग आईफोन यूज़ करते हैं और बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज के सेल फोन्स आते हैं जिसमें कैमरा बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है। तो मैंने तो पर्सनली सच बताऊं तो मैंने तो घर बैठे फ़ोन से क्लिक कर लिए थे सारे फोटोज़, तो आप भी चाहें तो ऐसा कर सकते हैं। और मेरी एप्लीकेशन अप्रूव हो गई है और मेरे पास कनाडा वीज़ा है फिलहाल, so you can trust me on this. तो जितने भी यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं वहाँ पर आपके लिए पर लिंक एक ही फाइल एक्सेप्ट होगी, मतलब आप ऑब्वियसली मल्टीपल इमेजेस क्लिक करेंगे अपने पासपोर्ट से ट्रैवल हिस्ट्री के लिए, बट 10 फोटोज़ आप क्लिक करते हैं तो उन 10 फोटोज़ को इकट्ठा करके एक फाइल बना लीजिएगा जो वहाँ पे अपलोड होगी। पर्टिकुलर साइज कुछ 2 या 4 MB का है, उससे ज़्यादा साइज नहीं हो सकता वहाँ पे। और फॉर्मेट भी उन्होंने हर फाइल के लिए मेंशन किया है कि JPEG है या जिप है या जो भी। दूसरा है पासपोर्ट। तो पासपोर्ट में आपके पास जितने भी पेजेस आते हैं, फ्रंट में, बैक में, एम्बेसडर का जहाँ पे साइन होता है उसका, तो और जहाँ पे आपका एड्रेस प्रूफ है वो, जहाँ आपका फोटो है वो, ये सारे पेजेस आपको क्लिक करके रख लेने चाहिए। ये भी आपका एक फाइल में जाएगा। नेक्स्ट आता है आपका फाइनेंशियल सपोर्ट।
आप अपने ट्रैवल को किसके थ्रू सपोर्ट करना चाहते हैं, तो एक तरह से आपको ये फाइनेंशियली दिखाना पड़ेगा, फाइनेंशियल कंडीशन आपको आपकी दिखानी पड़ेगी, तो वो बिलीव करेंगे कि हाँ आप अपने ट्रैवल एक्सपेंसेस खुद से उठाने के लिए कैपेबल हैं कि नहीं। जिसके लिए आपको 2-3 चीज़ें लगेंगी। आपकी करंट सैलरी स्लिप लगेगी 2-3 महीनों की, आपका बैंक स्टेटमेंट लगेगा करंट। फिर आता है डिजिटल फोटो।
डिजिटल फोटो का एक बहुत पर्टिकुलर फॉर्मेट है। जैसा मैंने आपसे कहा सारे सारे काम हम अपने सेलफोन से कर रहे हैं, तो मैं बोलूँगा अपने किसी फ्रेंड को या अपने स्पाउस को या अपने घर में किसी को भी बोल दीजिए कि आपकी फ़ोटो मोबाइल से खींच दे। वहाँ पे एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में फ़ोटो का रिक्वायरमेंट है, उस फोटो के रिक्वायरमेंट को आप कोई फ़ोटो एडिटिंग टूल डाउनलोड कर लीजिएगा। इंटरनेट से बहुत सारे फ्री एडिटिंग टूल आते हैं। वो फोटो उस पर्टिकुलर फॉर्मेट में हाइट लेंथ में निकाल कर कट करके क्रॉप कर लीजिएगा और डिसेंट सी फोटो हो कि आपके शोल्डर्स दिख रहे हो, चेहरा सामने हो, सामने देख रहे हो। और जैसे आपको पता है पासपोर्ट फोटोज जिस तरह से खींचती हैं उसी तरह से ये एक फोटो वीजा के लिए भी खिंच जाएगी। अगला पॉइंट आता है कि आपका पर्पस ऑफ ट्रैवल क्या है। तो पर्पस ऑफ ट्रैवल को दिखाने के लिए, क्योंकि आप टूरिस्ट वीजा अप्लाई कर रहे हैं, उसका एक बहुत सिंपल तरीका है। किसी भी एयरलाइन को कॉल करके या किसी एजेंट को कॉल करके आप उनसे ये कह सकते हैं कि आपको कनाडा जाना है और ये आपका एक्सपेक्टेड डेट है। उसके लिए आप उनसे एक डमी टिकट ले सकते हैं। और दूसरा काम कर सकते हैं कि आप किसी होटल में कॉल करके उनसे वहाँ पर एक बुकिंग करवा सकते हैं, जिससे जब आप वीज़ा अप्लाई करने जा रहे हैं तो ये प्रूव हो जाता है कि आप विजिटर वीज़ा के लिए ही जा रहे हैं। और एक्चुअली में ये एक प्रोसेस है तो आपको करवाना ही पड़ेगा। तो या तो होटल बुकिंग करवा लीजिए और या डमी टिकट मंगवा लीजिए। होटल बुकिंग करवाने के बाद मेल कंफर्मेशन आने के बाद बुकिंग कैंसिल कर दीजिए, क्योंकि 24 घंटे से पहले कैंसिलेशन का कोई चार्ज नहीं होता। ठीक है। अगला पॉइंट आता है फैमिली इंफॉर्मेशन, जिसमें फैमिली इंफॉर्मेशन का फॉर्म डाउनलोड करना पड़ेगा और उसमें आपको आपके मम्मी पापा, भाई बहन, आपके स्पाउस क्या सारी डिटेल, उनकी डेट ऑफ बर्थ, उनका करंट रेसिडेंस, ये सारी चीजें आपको मेंशन करनी पड़ती है, ये उनको चाहिए। अब जैसा मैंने आपको बोला था पहले फॉर्म के लिए, जिसमें आपने अपनी पर्सनल डिटेल लिखी थी, जो एग्जैक्ट टूरिस्ट वीज़ा का फॉर्म था, उसमें अगर आपको कुछ डिटेल्स एक्स्ट्रा डालनी है, जैसे मेरे साथ पर्सनली ऐसा हुआ था कि मैंने कुछ स्विच की थी जॉब, तो मेरे पास उसमें पास 10 साल की जॉब हिस्ट्री मेंशन करनी थी, जिसके लिए स्पेस कम था। तो मैंने क्या किया, मैंने एक नया फॉर्म डाउनलोड किया। उस फॉर्म को डाउनलोड कीजिए, जो आपकी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है जो आप वहाँ नहीं भर पाए थे पहले वाले फॉर्म में, उसको इस फॉर्म में भर दीजिए और उसका स्क्रीनशॉट लेकर JPG file बनाकर उस एक नीचे लिंक आती है क्लाइंट इंफॉर्मेशन, वहां पर जाकर आप एक वो इमेज या जो फाइल आपने बनाई है वो अपलोड कर दीजिएगा, तो जिससे आप अपनी साइट से आपकी सारी जानकारी एक्यूरेटली उनको दे रहे हैं। जैसे ही आपका फॉर्म भर गया, फॉर्म भरने के बाद आपको वहां सबमिट करना है फाइनली, और वहां पर वीजा की फीस है $100, बायोमेट्रिक की फीस है $85, तो पर पर्सन $185 का खर्चा है एक वीजा लेने के लिए। बायोमेट्रिक्स के लिए फॉर्म सबमिट कीजिए, पैसे पे कीजिए, उसके बाद बायोमेट्रिक्स का अपॉइंटमेंट लीजिए। तो जैसे मैं यूएस में रहता हूँ, यूएस में न्यू जर्सी में रहता हूँ, तो मुझे पता चला कि भाई USCIS का ऑफिस है होता है जहाँ पर, वहाँ पे मैं भी जाकर मैं अपना बायोमेट्रिक्स दे सकता हूँ। डिपेंडिंग ऑन कि आपकी मेडिकल कंडीशन, आपने जो भी क्वेश्चन आंसर दिए हैं या जो भी आपका बैकग्राउंड आपने भरा हुआ है फॉर्म में, बेस्ड ऑन that आपको या तो इंटरव्यू के लिए बुला सकते हैं या आपको फर्दर मेडिकल एग्जाम के लिए भेज सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन। मुझे ना इंटरव्यू के लिए बुलाया ना मुझे मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए बुलाया, तो I was lucky there, I save some of my time there, मैंने अपना कुछ समय वहां पर बचा लिया। नेक्स्ट आता है आपका, आपको आपका पासपोर्ट सबमिट करना है आपके वीजा स्टैंप के लिए। तो इसके दो तरीके हैं, दो प्रोसेस हैं। आप अपना आपका जो पासपोर्ट है उसको वीजा ऑफिस भेज सकते हैं, या दूसरा कर सकते हैं कि आप आपके पासपोर्ट को, और एक पासपोर्ट रिक्वेस्ट लेटर आता है, पासपोर्ट हो गया, रिक्वेस्ट फॉर्म हो गया, जो वो लोग आपको आपके अकाउंट में भेजेंगे। तीसरा हो गया कंसेंट फॉर्म। ये तीन पेपर इकट्ठा कीजिए, सब इनका पैकेज बना लीजिए। तो आप इनको या तो अपने घर से भेज सकते हैं VFS office, या आप उसको लेकर डायरेक्ट VFS office जा सकते हैं और VFS office वाले वहां से उसको कनाडा काउंसलेट भेज देंगे वीजा स्टैंपिंग के लिए। तो अगर आप पहले वाले स्टेप में जाते हैं जिसमें आपने घर से पैकेज भेज दिया VFS office, वो आपके लिए थोड़ा ज़्यादा कॉस्टली होगा, क्योंकि एक कॉस्ट आएगी आपके पैकेज को आपके घर से VFS office जाने के लिए और फिर VFS office से काउंसलेट जाने के लिए। और यहाँ पर आपको रिटर्न पैकेज के लिए जितना भी चार्ज आता है जो भी वो लगाना पड़ेगा, प्लस ये वाली जो फीस थी। सो जो VFS office से काउंसलेट की फीस है वो $20 है। आपके घर से वहां तक का एड्रेस अकॉर्डिंग टू आप किसके थ्रू भेज रहे हैं, क्या कुरियर कर रहे हैं, कितना वेट है, उसके हिसाब से आएगा। मैंने प्रेफर किया था कि मैं पर्सनली अपने घर से VFS office चला जाऊं और VFS office से वो कुरियर के थ्रू जाएगा। तो पर पर्सन VFS office से काउंसलेट जाने का $20 लगता है, 19 पॉइंट समथिंग है। और उसमें एक चीज़ और है, अगर आप अपने घर से पैकेज भेजेंगे ना तो वहां पर जाने के बाद उसकी स्क्रूटनी होती है, वो वेरीफाई होता है, उसमें चीज़ें काफ़ी डिले होती हैं। लाइक आप एक वीक का टाइम अपना और ज़ाया करेंगे यहाँ पर। अगर आप वो टाइम अपना बचाना चाहते हो तो मैं सजेस्ट करूंगा आप पेपर को लेके VFS office तक जाएं, उनके सामने बैठकर आप वेरीफाई करवा लें कि ये सारी चीज़ें आपने इस तरह से भरी हैं, ये ये पैकेज मैं भेजने वाला हूं, और अगर वो अप्रूव कर देते हैं तो वहां पर ऑन the spot final हो जाएगा कि आपका एप्लीकेशन आगे फर्दर जा रहा है कि नहीं। जब ये काउंसलेट पहुंच जाता है, काउंसलेट से 7 से 10 दिन का टाइम लगता है, वहां से वो चीज़ें प्रिंट होकर वीज़ा स्टैंप होकर वो डायरेक्ट आपके घर पे आ जाता है। आपने ऑलरेडी फीस दे रखी है तो you don't have to worry about it now. एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, अगर आपको आपके कनाडा टूरिस्ट वीज़ा से you want to make most of it, तो वो करने के लिए आप ध्यान दीजिएगा कि आपका अगर कनाडा पासपोर्ट जो है, क्योंकि उसमें उन्होंने साफ साफ मेंशन किया है कि कनाडा का वीज़ा वो उतने ही टाइम के लिए देंगे जितने टाइम के लिए आपका पासपोर्ट वैलिड होगा। तो कनाडा का वीज़ा जनरली 10 साल के लिए मिलता है, बट अगर आपने ध्यान नहीं दिया और आपका पासपोर्ट अगले 6 महीने या साल भर में एक्सपायर होने वाला है तो आपको $185 में सिर्फ एक साल का वीज़ा मिलेगा। तो I was very fortunate कि मेरा रिसेंटली पासपोर्ट रिन्यू हुआ है और मुझे 8 साल बचे हुए थे मेरे पासपोर्ट में, तो मुझे एक्चुअली में जो वीज़ा मिला है वो 8 ईयर्स का है। तो ये चीज़ आप थोड़ा ध्यान रखिएगा एंड I hope आपका जो प्रोसेस हो वो स्मूथ हो और आप मैंने जितनी भी स्टेप्स बताई हैं आप उसको फॉलो कीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे दूंगा और जो जानकारियां मैंने आपको बोली हैं स्टेप बाय स्टेप ये चीज़ें मैं वहां मेंशन कर दूंगा। और एक बात ध्यान रखिएगा कि आप अपने अकाउंट में लॉगिन करना ना भूलें, क्योंकि जो भी नेक्स्ट फर्दर स्टेप आती है वो वहां पर अपडेट कर देते हैं कि आपको एक नया मैसेज आया है, तो उसको आप रेगुलरली चेक करते रहिएगा लॉगिन करके कि आपको वो क्या इंस्ट्रक्ट कर रहे हैं। जैसा जैसा वो बोलते जाएं, बायोमेट्रिक्स के लिए बोले, इंटरव्यू के लिए बोले, मेडिकल के लिए बोले या वीएसी सेंटर जाने को,
जैसा जैसा वो बोलते जाएं, बायोमेट्रिक्स के लिए बोले, इंटरव्यू के लिए बोले, मेडिकल के लिए बोले या वीएसी सेंटर जाने को बोले, तो वो आप ध्यान रखिएगा और उसको चेक करते रहिएगा। आपको टेक्स्ट में मैसेजेस भी आएंगे, ईमेल पे भी अलर्ट आएगी और आप लॉगिन करके भी चेक कर सकते हैं। और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो please like the video and subscribe my channel. Thank you so much.